Hello dear students, welcome to the Indian Advance Studies. आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आप सिक्किम गवर्नमेंट में Sikkim Govt University College में यहाँ पर आपको एडमिशन लेना कैसे होता है बीएड कोर्स के लिए। जिन बच्चों को भी एडमिशन लेनी है आप इस वीडियो में देखने वाले हैं step by step, right. So काफ़ी ईजी तरीका है यहाँ पर आपको लेने का जो प्रोसेस है, आप देखेंगे यहाँ पर सब कुछ स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए Application Form फिल करनी पड़ती है, डेट के बारे में आपको पता होना चाहिए, Eligibility क्राइटेरिया के बारे में पता होना चाहिए, pattern Syllabus के बारे में भी यहाँ पर पता होना चाहिए। तो जिन बच्चों को नहीं पता यहाँ पर इस वीडियो में देखने वाले हैं वो प्रोसेस के बारे में, सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो काफ़ी ईजी तरीका है, आपको ये यूनिवर्सिटी Application Form देगी और उसे फॉर्म फिल करके आपको जो है एडमिशन के लिए अप्लाई कर देना है। फिर आपका नाम मेरिट लिस्ट में आएगा तो आगे का प्रोसेस करना है। मतलब क्या है यहाँ पर ये सारी प्रोसेस कंप्लीट करनी होती है, कैसे किस तरह से क्या करना होता है जिन बच्चों को भी नहीं पता है वो यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ उनको। सो, यहाँ पर आप देखो क्या होता है कि Sikkim University जो गवर्नमेंट कॉलेज है यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, बीएड कोर्स के लिए आपको एडमिशन लेनी है, ठीक है। सो, जो भी यहाँ पर एक साल के दो साल के लिए कोर्स होता है तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, सबसे पहले Application Form फिल करके एडमिशन है। लेकिन उससे पहले भी आपको देखना है कि आप एलिजिबल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं एडमिशन लेने के लिए, तो आपको Eligibility देखनी पड़ेगी, ठीक है। Eligibility देखने के बाद आपको Application Form फिल करनी है। क्यों फिल करनी, जब आप देखेंगे कि आप Eligibility में आप एलिजिबल हो रहे हैं, सो that आपको क्या करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा, Application Form फिल करनी पड़ेगी from the official website, okay. किसके ऑफिशियल वेबसाइट पे, सिक्किम गवर्नमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे Application Form रिलीज़ रहेगी, वहाँ पर ऑनलाइन मोड से Application Form फिल कर देनी होगी। फिर आपको वेट करना होगा, बताता हूँ क्या है, ठीक है। कोर्स आपको ये ऑफर करता है, ये कोर्स ऑफर करता है यहाँ पर बीएड का और भी सारे कोर्सेस हैं, ठीक है, पीजी लेवल भी, डॉक्टर लेवल भी कोर्सेस ऑफर करती है। सो यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके एग्ज़ाम का नाम बताया गया है, उसका फुल फॉर्म बता सकता है, एग्ज़ाम टाइप यूजी टाइप का है, और यहाँ पर जो एग्ज़ाम का लेवल होता है ना देने का, एग्ज़ाम लेवल जो होता है, कंपटीशन होगी आपका पूरा पूरे स्टेट में होती है, राइट। और कंडक्टिंग बॉडी जो है Sikkim Govt B.Ed College, okay, conducting body है ये। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन मोड से रिलीज़ कर दी जाएगी, मैं बताया था जैसे कि आप जानते हैं। एग्ज़ाम मोड ऑफलाइन मोड से होगा। Exam date will be available soon, okay, will be available, okay. So duration जो एग्ज़ाम देने का एग्ज़ाम ड्यूरेशन जो है आपका वन सिक्सटी, ओके, ठीक है, one eighty means, okay, one eighty means. और यहाँ पर आप जो जानते हैं one eighty minutes, okay. Official website you can see here, official website, I know helpline number वगैरह यहाँ पर प्रोवाइड किया गया।
इंपॉर्टेंट Dates के बारे में आपको बता देना चाहूँगा। इवेंट्स होता है और टेंटेटिव Dates होती है। सो, इवेंट्स में यहाँ पर क्या होता है कि आपको डेट बताया जाता है कि कौन से जैसे कि starting date of application form कभी है और यहाँ पर वो डेट दे करके अप्लाई करना होता है। फिर यहाँ पर लास्ट डेट रहता है, वो लास्ट डेट को आपको देखना होता है, फिर उस लास्ट डेट को आने से पहले आपको वो डेट कंप्लीट करनी है और समाप्त करनी है। सबमिशन रहता है, अवेलेबिलिटी ऑफ एडमिट कार्ड रहता है, सभी चीज़ें यहाँ पर आपको दे दी जाती है। फिर ये क्लियर हो गया आप सभी बच्चों को, ठीक है, कैसे देखना होता है। तो ये सिंपली क्या होता है, इंपॉर्टेंट Dates होती है कि आपको कौन से कब क्या करना होता है, किस तरह से करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी होगी। इस ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आपको जो है मिलने वाला है। अभी ये वर्किंग नहीं है, सो ओके ठीक है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट Dates के बाद Application Form के बारे में बताना, ठीक है। तो फर्स्ट मैंने क्या बताता कि Eligibility देखनी है, फिर आपको Application Form. सो मैं आपको Eligibility बताता हूँ। Eligibility जो यहाँ पर एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट आपको मार्क्स सिक्योर करने एलिजिबल होने के लिए। आपने ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट कर लिया किसी भी यूनिवर्सिटी से, आपने fifty five percent marks general और फिफ्टी परसेंट रिजर्व कैटेगरी के लिए होता है। अगर आप फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स कब लाएंगे, जब आपका स्पेशल कोई कोर्स प्रोग्राम सेलेक्टेड रहेगा, सो आपको स्पेशल रहेगा तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए होता है, जैसे science, social science, okay, mathematics, ये दिस इज़ द स्पेशल। तो आपको फिफ्टी फाइव परसेंट कम से कम मार्क्स सिक्योर करने हैं, मिनिमम मार्क्स सिक्योर करने हैं, ओके। और रिजर्व कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको फाइव परसेंट का छूट मिलता है, ठीक है, टोटल जितना भी रहता है। जनरल के लिए रहता है जितना भी, उसके उससे फाइव परसेंट और चांसेस मिलते हैं कि आप हो सकें। जैसे कि फिफ्टी परसेंट, अगर फिफ्टी परसेंट दे रही है आपको Eligibility fifty percent marks secure करने के लिए, ठीक है, अगर सो that आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते तो फोर्टी फाइव परसेंट तक आपके लिए चांस है, ठीक है। ऐसा एग्जाम्पल है, दिस इज़ एग्जाम्पल. सो आपको यहाँ पर क्या होता है, Application Form में आपको फिल करनी होती है personal details, family details, education details, course related details, contact details, parents details, further details. Okay, application form का फीस पे करना है और सारी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करते सबमिट कर देना है। एग्जाम pattern एंड Syllabus के बारे में यहाँ पर आपको बता दिया गया है इन्फॉर्मेशन। जब भी आपको Application Form रिलीज़ करके सब कुछ इन्फॉर्मेशन हो जाती है, मतलब जब भी पैटर्न्स या फिर Syllabus वगैरह ज़रूरत लगती है तो उस समय आप ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं, वहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। एडमिट कार्ड भी सेम आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑनलाइन मोड से ही रिलीज़ की जाती है और उसका इन्फॉर्मेशन वहीं पे मिलता है, फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं। You can download from the official website of Sikkim Government University, okay, and it's a important document that are brought during the examinations. तो आपको एग्ज़ाम होने जब होगा तो आपको एग्ज़ाम में आते समय आपके पास एक एडमिट कार्ड का हार्ड कॉपी, एडमिट कार्ड का प्रिंट फॉर्म में आपके पास पेपर फॉर्म में होना चाहिए एडमिट कार्ड, राइट। ये तो आपने टेंथ स्टैंडर्ड में दिए रहेगा तो उसमें लगता है admit card, hall ticket, same वही चीज़ है। Result, where you can get result from the official website, only the result will be made obtain for the candidates, ठीक है। तो वहाँ से आप जा करके चेक कर सकते हैं ऑनलाइन मोड के थ्रू, और फिर आपको आगे का प्रोसेस कंप्लीट करनी होती है। ओके, अब यहाँ पर क्या होता है काउंसलिंग का प्रोसेस जो मैंने बताया था। तो पहला स्टेप Eligibility देखनी है, फिर उसके बाद मैंने जो बता दिया, उसके बाद आपको यहाँ पर Application Form, Application Form के बाद मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा, मेरिट लिस्ट नाम आने के बाद काउंसलिंग का प्रोसेस कंप्लीट करनी है, जो ये काउंसलिंग है जिसमें आपको वेरिफिकेशन के प्रोसेस होते हैं, डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाता है, आपका डॉक्यूमेंट्स है सही सही, सो आप यहाँ पर सेलेक्ट है। ओके, सो फाइनली मैं यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट होता है सो डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हैं। इन दिस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है आपको इस पेज का लिंक, आप क्लिक करके चाहे तो इस पेज पर आकर के देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। Okay, so thank you so much for watching my video. Thank you.